Hello students, welcome to our channel A to Z classes. Students, आज हम आपके लिए जो कोर्स मैंने बनाया था टारगेट बोर्ड एग्ज़ाम, मैं उसके उसको लेकर आज प्रेजेंट हुआ हूँ। स्टूडेंट्स, आज हम थर्ड डे पर उपस्थित हैं। आज हमारा थर्ड डे है और आज हम कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करने वाले हैं। और आज का हमारा जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होगा वो मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार से होगा, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, हमने इसमें कुल टोटल हमने टेन क्वेश्चंस लिया है जो हमारे लिए बोर्ड एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। उस टेन क्वेश्चंस को मैं यहाँ पर देखने वाला हूँ। उसके साथ साथ आपको आज यहाँ पर उसके प्रश्न का जो उत्तर है वो भी आपको मिलने वाला है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आज हम लोग पढ़ेंगे मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार को, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न जो है, मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तु को फोकसित कर सकता है, यह किसके कारण होता है, ठीक है। ये किसके कारण होता है, ये किसके कारण होता है, समंजन शक्ति के बोलिए या फिर समंजन क्षमता बोलिए, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा, समंजन क्षमता या फिर समंजन शक्ति के द्वारा होता है, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा क्या, मानव नेत्र वस्तु का प्रतिबिंब किस भाग पर बनाता है। तो मानव नेत्र वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पर बनाता है, रेटिना पर बनाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा देखते हैं, मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस होता है, ठीक है। मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस होता है, तो मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस होता है, उत्तल लेंस होता है, ठीक है। कौन सा लेंस होता है, उत्तल लेंस होता है। अगला प्रश्न हमारा है, सामान्य दृष्टि के तरुण वयस्क के साफ दृश्यता की निम्न दूरी क्या है। यानी कहने का मतलब क्या, कोई व्यक्ति जो सामान्य जनरल व्यक्ति होता है उसको किसी भी मतलब साफ और सुस्पष्ट देखने का जो न्यूनतम दूरी होता है हमारा वो कितना है, ठीक है। तो हमारा कितना है, पच्चीस सेंटीमीटर है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हमारे एग्जाम में, तो इसलिए ये क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट थोड़ी बन जाती है। अब हमारा देखना है कौन सा दृष्टि दोष अवतल लेंस से ठीक किया जा सकता है, ठीक है। अवतल लेंस का उपयोग करके आप कौन सा दृष्टि दोष अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। तो कौन सा, निकट दृष्टि दोष। क्या हो जाएगा हमारा आंसर, निकट दृष्टि दोष, ठीक है। अब हमारा अगला प्रश्न क्या है उस चीज को देख लेते हैं, ठीक है। निकट दृष्टि दोष किस प्रकार के लेंस से दूर किया जा सकता है, ठीक है। निकट दृष्टि दोष किस प्रकार के लेंस से दूर किया जा सकता है, तो किस प्रकार के लेंस से दूर किया जा सकता है, अवतल लेंस के द्वारा, ठीक है। किसके द्वारा, अवतल लेंस के द्वारा। उसके बाद हमारा अगला प्रश्न है, दूरदृष्टि दोष किस प्रकार के लेंस से दूर किया जा सकता है। यानी दूरदृष्टि दोष अगर हुआ किसी व्यक्ति तो कौन सा लेंस का उपयोग करेगा जिससे उसका वो दोष दूर हो जाएगा, तो वो कौन सा होगा, उत्तल लेंस, ठीक है। कौन सा होगा मेरा, उत्तल लेंस। अगला जो प्रश्न है वो है मानव नेत्र का निकट बिंदु किसे कहते हैं, ठीक है। मानव नेत्र का निकट बिंदु किसे कहते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ, यह सॉरी वह न्यूनतम दूरी जिस पर रखी वस्तु बिना किसी तनाव के अत्यधिक स्पष्ट देखी जा सकती है उसे नेत्र का निकट बिंदु कहते हैं। यानी किसी भी वस्तु को हम लोग ऑब्जेक्ट को रखते हैं, ठीक है, और बिना किसी स्ट्रेस के, दिमाग में हम ज़्यादा स्ट्रेस नहीं, मतलब अपने आंख पर ज़्यादा हमको प्रभाव नहीं पड़ता स्ट्रेस में, और नॉर्मली हम लोग देख लेते हैं, ठीक है, तो हमारा क्या कहलाएगा, नेत्र का निकट बिंदु कहलाएगा, ठीक है। यानी बिना हम लोग आँख में किसी प्रकार का स्ट्रेस तनाव दिए बिना हम किसी चीज़ को जब स्पष्ट देख लेते हैं बिना किसी तकलीफ के, तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे, नेत्र का निकट बिंदु कहते हैं, ठीक है। अगला जो प्रश्न है, पुतली किसे कहते हैं, ठीक है, यानी पुतली जो होता है, इरिस जो होता है उसके बारे में कहा जा रहा है, ठीक है। तो आंख के बीच, ठीक है, आंख के बीच के छिद्र को क्या कहते हैं, पुतली कहते हैं, ठीक है। आंख के बीच के छिद्र को क्या कहते हैं हम लोग, पुतली कहते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, समंजन क्या है, ठीक है, समंजन क्या है, ठीक है। तो समंजन क्या होता है, अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण, ठीक है, जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है, उसे लेंस का समंजन क्षमता कहते हैं या फिर समंजन कहते हैं, ठीक है। यानी कहते हैं कि मतलब क्या है, अभिनेत्र लेंस की, ठीक है, अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेते हैं, अपनी फोकस दूरी को कंट्रोल कर लेता है, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं, समंजन कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, समंजन कहते हैं। तो स्टूडेंट्स इस प्रकार से हमारा ये टेन क्वेश्चंस था जो हमारे लिए बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंस थी। इस टेन क्वेश्चन को आप अपने घर में बैठकर इसे कॉपी पर नोट कर लीजिए और इन क्वेश्चनों को आप, आप प्रैक्टिस कर ले, ठीक है। तो स्टूडेंट्स हम यही आपसे कहना चाहेंगे कि अगर हमारे इस चैनल में आप नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको 60 डेज़ का एक क्रैश कोर्स बनाएगा जिस पर आपको बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ साथ शॉर्ट आंसर टाइप के जो क्वेश्चन हो उसके आंसर के साथ आपको वीडियो देने जा रहे हैं हम, ठीक है। तो स्टूडेंट्स हम आपसे यही चाहेंगे कि हमारे चैनल में अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंडों के साथ, क्योंकि औरों का भी मदद हो जाए तो इससे बड़ी बात और कुछ हो नहीं सकती है। और अगर किसी प्रकार का डाउट है, नहीं समझ में आ रहा तो कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। जय हिंद दोस्तों, थैंक यू।